हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Market Support में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं jio financial services के शेयर के बारे में। अगर आप देखोगे तो फिलहाल जियो का जो शेयर है आज इस पर्टिकुलर काउंटर में भी आपको जो है गिरावट का ही माहौल देखने को मिला। बेसिकली देखा जाए तो पूरा मार्केट ही अभी ऐसा चल रहा है कि आज क्या हुआ, थोड़ा सा गिरावट तो शुरुआत में सब में थी, लेकिन थोड़ी सी रिकवरी हुई, फिर तेजी भी हुई बेसिकली अगर आप निफ्टी के तौर पर देखते, लेकिन बाद में जाकर फ्लैट बंद हो गया। लेकिन ना स्मॉल कैप, मिड कैप अगर इनमें देखोगे तो आप इनमें माहौल खराब ही था और ठीक ठाक गिरावट का था। हाँ, बेसिकली अगर आप देखो ठीक ठाक सी गिराव, गिरावट जो आपको देखने को मिल रही थी। लेकिन अगर हम जियो की भी बात करें, गिरावट तो यहाँ भी है, लेकिन इसके लिए कुछ ऐसी खबरें हैं जो जब मार्केट सही होगा तो सिचुएशन यहाँ बदल सकती है। हाँ, लेकिन उसके लिए मार्केट का सही होना ज़रूरी है। ये हम डिस्कस करेंगे आ, क्या अच्छी खबरें हैं। लेकिन साथ में दोस्तों दो और शेयर्स भी हम आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले जियो का फ्रंट पेज मैं आपके सामने रख देता हूं। यहाँ आप देखिए तीन सौ ग्यारह रुपये नब्बे पैसे पर एक काउंटर जो है आपको बंद होता हुआ नजर आया लास्ट ट्रेडिंग सेशन पे। मतलब आज अगर हम बात उतार चढ़ाव की करें तो भी आप यहाँ पर देख पा रहे हैं क्लियरली कि शेयर लगभग लगभग आपको एक डेढ़ परसेंट के आसपास की गिरावट में बंद होता हुआ देखने को मिला। तो गिरावट का माहौल तो यहाँ पर आपको नजर आया ही है, ये तो आप क्लियरली देख ही रहे हैं, ठीक है। लेकिन बात ये नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ आज गिरावट हो रही है, ये आपको समझना चाहिए कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ आज ही गिरावट हुई है। गिरावट पिछले कुछ दिनों से इसमें लगातार हुई है। एंड अगर आप इसे अपने हाईएस्ट प्राइस से देखोगे, जो आज तक इसका हाईएस्ट रहा है, वहां से शेयर लगभग बीस परसेंट नीचे है ना, बीस परसेंट, ठीक है। छह महीने में भी अगर आप देखो तो रिटर्न जो है नेगेटिव ही आपको देखने को मिलेंगे। तो सिचुएशन कोई बहुत अच्छी तो दिखाई नहीं दे रही, ये बात तो पक्की है। ऐसा नहीं है कि कोई खास अच्छी चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल रही है, और अच्छी दिखाई देगी भी क्यों, मार्केट की स्थिति अच्छी नहीं है। मार्केट की स्थिति तो पूरी तरीके से आपको वीक दिखाई दे रही है, अच्छी खासी वीक है। तो ये प्रॉब्लम जो है यहाँ आपको देखने को मिल ही रही है। लेकिन बात ये निकल कर आती है कि क्या ये प्रॉब्लम अभी और कंटिन्यू रहेगी, ये एक बड़ा सवाल अगर देखा जाए तो बन रहा है कि क्या ये जो प्रॉब्लम अभी बन रही है क्या अभी और इसी तरीके से कंटिन्यू रहती हुई दिखाई देगी। तो कुछ खबरें मैं आपको दिखाऊंगा, ये तो कोई नहीं बता सकता कि क्या खबर मतलब रहेगी या नहीं रहेगी, लेकिन कुछ न्यूज़ हैं जो देखने लायक हैं। ये देखिए, मार्केट के एक्सपर्ट सोमेश कुमार का एक बयान यहाँ पर निकल कर आया है। ये देखो, ये स्टॉक 200 डीएमए के नीचे ट्रेड कर रहा है, जो स्टॉक के लिए अच्छी बात नहीं है। लेकिन आप छः साल आप छः साल के लिए एसआईपी करना चाहते हैं तो ये मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात होनी चाहिए। मुझे लगता है कि ये संभावित रूप से 300 और 335 के दायरे में रह सकता है। इन स्तरों को टूटने पर ही इस कंपनी के बारे में और आगे की कोई चर्चा करी जा सकती है। तो यहाँ पर इन्होंने कहा है कि अगर आप लॉन्ग टर्म की एसआईपी करना चाहते हो तो, तो ठीक है, लेकिन हम यहाँ पर जो बात अभी लॉन्ग टर्म के हिसाब से डिस्कस नहीं कर रहे हैं, ये बात आपको समझनी चाहिए, ठीक है। हम यहाँ पर अभी ऐसा कोई डिस्कशन नहीं कर रहे कि लॉन्ग टर्म क्या होगा, हम बात कर रहे हैं अभी क्या चल रहा है उसके बारे में। एंड अभी की स्थिति अगर आप देखोगे तो आपको जो है बहुत अच्छी दिखाई नहीं दे रही, ये बात तो आप क्लियर कट मानकर चलिए। अभी कोई ऐसा स्थिति नज़र नहीं आ रही जो हम कह सकें कि यहाँ से कुछ स्पेशल होने वाला है। और यही यहाँ पर कहा गया है कि शेयर 200 दिन के मूविंग एवरेज से नीचे चल रहा है, जो कि शेयर को थोड़ा सा वीक ही बनाता है। एंड जब आने वाले कुछ समय में अगर ये शेयर आगे बढ़ता है, आगे की सिचुएशन थोड़ी बहुत अच्छी दिखाई देती है, तो यहाँ पर और डिस्कशन जो है किया जा सकता है। लेकिन उससे पहले जहाँ तक उम्मीद है, मुझे जहाँ तक लगता है इस काउंटर के बारे में अभी बहुत ज़्यादा उम्मीदें रखना सही नहीं है। और यही बात यहाँ पर कही गई है सोमेश कुमार की तरफ से कि अभी यहाँ पर इससे ज़्यादा उम्मीदें नहीं रखी जानी चाहिए। और इसके बाद अगर यहाँ पर इन ये स्तर टूटते हैं अगर ऊपर या नीचे की तरफ, तो इनमें जो है आगे की बातें करी जा सकती हैं, ठीक है। तो इस पर ध्यान रखना है। एक रिपोर्ट आप और देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है कि कुछ Jio finance and Reliance Industries के साथ कुछ और स्टॉक्स भी हैं जिनमें अगर आप देखोगे तो क्वांट के फंड ने यहाँ पर खरीदारी करी है और अपने स्टेक को यहाँ पर इंक्रीज किया है बेसिकली। तो देखा जाए तो ये जो खबर निकल कर आ रही है ना, ये तो अच्छी खबर है नो डाउट, क्योंकि अगर कोई फंड हाउस किसी शेयर में अगर आ, अच्छी हिस्सेदारी को इंक्रीज करता है, मतलब ठीक ठाक क्वांटिटी में अगर हिस्सेदारी को बढ़ाता है, तो उम्मीदें जो है वहाँ से और ज़्यादा लगने लगती हैं। उम्मीदें लगने लगती है कि हो सकता है इस फंड मैनेजर को यहाँ पर कुछ ज़्यादा बड़ी अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रही है, तो वही आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। क्वांट के फंड अगर आप देखोगे, एंड क्वांट के फंड में एक चीज़ और है कि वो वो लोग उस तरीके के स्टॉक्स ज़्यादा तलाशते हैं, ज़्यादा ढूंढते हैं जिनमें मोमेंटम आने की संभावना हो, जिनमें मुझे लग रहा हो कि तेज़ी से रिटर्न जो है आ सकते हैं। ये आ, इस तरीके के शेयर्स आप मान के चलिए कि क्वांट के फंड जो है वो तलाशते हैं और वही यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। अगर देखा जाए तो यहाँ पर कुछ स्टॉक्स हैं जिन्होंने जिन्हें ऐड किया गया है। जियो तो मैंने आपको बता दिया, reliance भी बता दिया, लेकिन उसके अलावा अदानी एंटरप्राइज है, एफकॉन है, पंजाब एल्कलीज है, टा, टाटा केमिकल्स है, ठीक है। तो ये कुछ शेयर्स आपको देखने को मिल रहे हैं जहाँ पर पर्टिकुलरली आप कह सकते हो कि क्वांट को एक बड़ी अपॉर्चुनिटी नजर आ रही है, जिससे कि वो लोग खरीदारी भी यहाँ पर करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, तो ये बात हो गई। अब दोस्तों हम बात करेंगे नेक्स्ट शेयर के ऊपर एंड नेक्स्ट जो शेयर होने वाला है वो होगा दोस्तों बोनस वाला। एंड दोस्तों इस शेयर का नाम है एनएमडीसी। रिसेंटली ये खबर तो आ गई थी कि एनएमडीसी जो है बोनस देने वाला है, लेकिन एग्जैक्टली ये नहीं पता चला था कि कितनी यहाँ पर बोनस मिलने वाला है, क्या रहेगा सीन। लेकिन वो भी आज रिजल्ट के साथ जो है क्लियर होता हुआ देखने को मिला है। अगर देखा जाए पर्टिकुलरली तो इन्होंने बोनस अनाउंस आज कर दिया है टू इस टू वन का। ठीक है, टू इस टू वन का यहाँ पर जो है बोनस अनाउंस हो चुका है। दोस्तों अभी आ, इसकी कोई रिकॉर्ड डेट नहीं आई है बेसिकली, लेकिन रेशियो जो है वो एग्जैक्टली हमें पता चल चुका है कि कितने रेशियो में यहाँ पर बोनस मिलने वाला है। ठीक है, तो ये बात हो गई दोस्तों एनएमडीसी के बारे में भी, बोनस वाले शेयर के बारे में भी। अब लास्ट में हम जानते हैं एक डिविडेंड वाला शेयर एंड वो देखते हैं कि कौन सा शेयर है डिविडेंड वाला। एंड दोस्तों इसका नाम है ONGC। आप देखिए ONGC ने यहाँ पर डिविडेंड भी अनाउंस कर दिया है, मैं यहीं लिख देता हूँ ONGC dividend announce यहाँ पर दोस्तों हो चुका है। और कितना डिविडेंड है, छः रुपये पर शेयर का। ठीक है, छः रुपये पर शेयर का डिविडेंड जो यहाँ पर जो अनाउंस हुआ है उसके लिए अगर देखा जाए तो इन्होंने बीस नवंबर, 20 नवंबर को पर्टिकुलरली ये 20 नवंबर को रिकॉर्ड डेट जो अपनी घोषित भी कर दी है। तो ठीक है दोस्तों, ये कम्प्लीटली बात हो गई तीनों ही शेयर्स के बारे में। उम्मीद है आपको सब कुछ अच्छे से समझ भी आ गया होगा। अब मैं इस वीडियो को यहीं खत्म करूंगा। जाने से पहले बस एक बार बोलना चाहूँगा, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना, जाते थे बेल आइकन दबाना, जिससे कि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। दोस्तों वीडियो सिर्फ और सिर्फ एजुकेशन इन्फॉर्मेशन पर्पस है, तो इसे किसी भी तरीके की बाइंग सेलिंग के रिकमेंडेशन के तौर पर बिल्कुल भी ना देखें। Thank you.